हेलो एवरिवन वैलकम टू बाई चैनल गाईस कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे तो आज जी हम रिडिंग करेंगे गाईस वो आपके परसन की करेंट फिलिंग को लेकर है इस वक्त आपके परसन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं चलिए देख लेते हैं आपके परसन अपने परसन पर फोकस कीजिए तो यहाँ पर यह दिखाई देता है आपके परसन अपने जिंदगी में बहुत कुछ पाना चाहते थे और उनोंने इसके लिए बहुत महनद भी की है और जो कुछ वो अचीव करना चाहते थे वो उनोंने अचीव किया भी है ऐसा भी यहाँ पर दिखाई देता है लेकिन बावजूद इसके आपके person खुश नहीं है ऐसा दिखाई दे रहा है आपके person ने सब कुछ हासिल कर लिया बहुत जादा महनत भी उन्होंने की है इसके लिए लेकिन फिर भी वो खुश दिखाई नहीं देते हैं उन्हें अकिलापन महसूस होता है उन्हें लगता है कि कुछ कमी सी है उन्हें ये लगता है गाइस कि की उन्होंने सब कुछ हासिल तो कर लिया लेकिन इनकी खुशियों को बाटने के लिए वो अपनी खुशियां आपके साथ बाठना चाहते है ऐसा यहाँ दिखाई देता है अपने दिल की बात आपको बताना चाहते है ऐसा भी है और आपके परसन को ये लगता है गाईस कि आप ही वो इनसान हो जो उन्हें समझ सकते हो और यहां आपको ये लगता है गाईस कि आपके परसन सिर्फ अपने उपर ध्यान देते हैं अपनी दुनिया में ही वो मस्त हैं उन्हें आप ही कोई फिकर नहीं है लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है आपके परसन को यह लगता था गाइस की पहले वो जो पाना चाहते हैं जो हासिल करना चाहते हैं वो कर लेंगे तब वो अपने दिल की बात आपको बताएंगी या फिर अगर उन्होंने अपने दिल की बात आपको बता चुकी थी तो वो चाहते थी कि सब कुछ हासिल करने के बाद ही वो आपको कमिटमेंट दें आपकी तरफ बढ़ें पहले वो अपने सपनों को पूरा करना चाहते थे जो भी उनकी इच्छा थी जो भी वो हासिल करना चाहते थे तभी वह आपके लिए कोई एक्शन लेना चाहते थे ऐसी उनकी सोच थी और आपके परसन ने यह किया भी गाइस बहुत सदा महनत की उन्होंने अपने सपनों को पूरा किया है लेकिन आज उनकी यही स्थिति है कि उनके साथ उनकी खुश्यां बाटने वाला कोई नहीं है बहुत सदा अकेला पन उन्हें महसूस हो रहा है और यहां पर कुछ लोग ऐसे भी है जिनका no contact है अब उनकी परसन से कोई बाच्चीत नहीं हो रही है तो यहां पर आपके परसन को यही लगता है कि उन्हें आपके साथ अपना रिष्टा खराब नहीं करना था जो आज अकेले पन का वो सामना कर रहे हैं अगर आपके साथ अपना रिष्टा बचा कर रखते तो आज उन्हें ये दिन नहीं देखना पड़ता और अगर आप दोनों एक दूसरे से बहुत साथ दूर रहते हैं गाईस तो आपके परसन ट्रेवल करके आपसे मिलने के बारे में भी सोच रहे हैं और यहाँ पर यह भी हो सकता है गाईस कि आपने अपने परसन को ब्लॉक करके रखा हुआ है या फिर आपके परसन नहीं आपको ब्लॉक करके रखा हुआ है तो यहाँ पर उनकी एनरजी ऐसी भी है गाईस कि वो आपको Unblock करना चाहते हैं आपसे Kontakt वो करना चाहते हैं और अगर आपने उन्हें Block किया है तो वो यह चाहते हैं कि आप उन्हें Unblock करो आप उनसे Contact करो ऐसी energy भी आपके person किए कि वो आपका wait कर रहे है अभी आप लोग भले ही Contact में नहीं होगा लेकिन फिर भी आपके परसन की एनर्जी ऐसी है कि 24-7 वो आपको याद कर रहे हैं आपसे वो कॉंटेक्ट करने के बारे में भी सोच रहे हैं तो कि आपके परसन आपको बहुत सब मिस कर रहे हैं और आपके बिना उनका दिल बिल्कुल भी नहीं लगता ऐसा यहां दिखाई दे रहा है आपके परसन के दिमाग में हमेशा रहता है आपके लाइफ में क्या चल रहा है आपके ऐसे हो किस तरह हो यह सब बहुत कुछ आपके बारे में आपके परसन जानना चाहते हैं ऐसा भी यहां दिखाई देता है आपके परसन ने गाए इस खुद को इतना सदा खुद में ही बिजी कर लिया था कि आपके साथ जो रिष्टा है उसे भी उन्हें बचा कर रखना है उसे भी उन्हें संभालना है ये बात आपके परसन भूल गए थी लेकिन अब आपके परसन को जब सब कुछ हासिल हो गया और अब उनके साथ खुश्यां बाटने वाला कोई नहीं है बिल्कुल अकेले पर चुके हैं आपके बिना तब आपके परसन को आपकी कदर अब समझ में आ रही है और जो भी आप दोनों के बीच हुआ जिस भी वज़े से आप दोनों का रिष्टा खराब हुआ था तो उसके लिए भी अब आपके परसन बहुत दा पच्ता रहे हैं और अपनी गलती का भी एहसास अब आपके परसन को हो रहा है कि उन्हें आपकी तरफ ध्यान देना चाहिए था सिर्फ अपने करियर पर उन्होंने फोकस किया अपनी जिन्दगी को बहतर बनाने के लिए उन्होंने फोकस किया और आपकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया तो अब इस चीज़ का आपके परसन को पच्टावा भी है और यहां पर यह भी दिखाई दे रहा है गाईस की भले ही आपको ब्लॉक करके रखा हुआ है आपके परसन ने लेकिन फेक अकाउंट बना कर वो आपको सोशल मीडिया पर भी स्पाई करते हैं क्योंकि वो जानना चाहते हैं कि आप जब उनसे अब अलग हो चुके हो तो आप किस हाल में हो आपके जिन्दगी में क्या चल रहा है आपके बारे में वो सब कुछ जानना चाहते हैं इसी वज़र से आप पर आपके परसन नजर बना कर रखते हैं आपके person को अब यह लग रहा है guys कि आप उनके लिए बहुत सदा important हो उनकी जिन्दगी में आपका होना बहुत ही ज़ादा माइने रखता है आप उनकी जिन्दगी में नहीं हो तो अब कुछ भी नहीं है ऐसा आपके person को लग रहा है बहुत सदा अकेले पड़ चुके हैं वो ऐसा भी उनको लग रहा है इस वज़े से अब वो आपके साथ अपना रिष्टा दुबारा से सुधारना चाहते हैं आपके लिए वो action लेना चाहते हैं, आप से अब वो contact करना चाहते हैं, ऐसा यहाँ दिखाई दे रहा है, आपके बिना वो रहने के बारे में अब सोच भी नहीं सकते, ऐसा भी आपके person को लग रहा है, और guys अभी कुछ दिनों में आपने भी कुछ न कुछ ऐसा देखा होगा, चाहे social media पर हो, या किसी भी तरह आपके person का कोई न कोई action आपको देखने के लिए मिला होगा, या कोई न कोई हरकत आपके person ऐसी कर रहे होंगे, जिसकी वज़े से आपका ध्यान उनकी तरफ जाए, ऐसा भी हो सकता है, इसकी कभी unblock कर दिया, फिर block कर दिया, कभी DP कुछ ऐ जिसकी ज़़े से आपका ध्यान उनकी तरफ जाए, कभी कुछ ऐसा इस status में लिख दिया, कि वो आपको समझ में आए, कि वो आपको मिस कर रहे हैं, तो कोई न कोई हरकत आपको आपके person की देखने को मिल रही होगी, या फिर कुछ दिनों में मिलेगी, बलाई गाईस आपने move on करने की कोशिश की है, अपने person से या आप चाहते हो कि आप उन्हें भूल जाओ, लेकिन आपके person ऐसा नहीं चाहते, वो बिल्कुल भी नहीं चाहते कि आप उनसे दूर जाओ, या आपके जिन्दगी में कोई और आए, ये भी आपके person नहीं चाहते हैं, आपके person किसी और के साथ आपको देख नहीं सकते, ऐसी भी energy उनकी है, और इसी वज़े से वो चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी आपकी तरफ बढ़ें, आपसे contact करें, कहीं अब ज़्यादा देर ना हो जाए, ये भी डर है आपके person को पहले क्या था गाईस कि आप ही हर कोशिश करते थे इस रिष्टे को बचाने की, इस रिष्टे को संभालने की, आपके person का ध्यान आपके इस रिष्टे को बचाने में नहीं था, या इस रिष्टे को संभालने में नहीं था, आपकी तरफ नहीं था, आपको वो ignore भी करते थ क्योंकि उनका सारा ध्यान अपने उपर था, अपनी जिन्दगी को बहतर बनाने में आपके परसन लगे हुए थे, ऐसा यहां दिखाई देता है, और यहां पर कुछ लोगों के रिष्टे में थार्ड पार्टी भी आई है, ऐसा भी हो सकता है, यह थार्ड पार्टी की वज़ यह रिष्टा खराब भी हुआ है, लेकिन अब आपके परसन पूरी तरह इस रिष्टे पर ध्यान देना चाहते हैं, इस रिष्टे पर उनका ध्यान है भी, किसी भी तरह आपके साथ अब वो रिउनाइट होना चाहते हैं, आप किसी भी तरह उनकी जिन्दगी में वापस आपके परसन चाहते हैं ऐसी एनरजी है अभी उनकी तो आपके परसन आपसे अभी कॉंटेक्ट करने के बारे में भी सोच रहे हैं क्योंकि आपके परसन आपको खोना नहीं चाहते ऐसी एनरजी उनकी है और अब वो नहीं चाहते कि और देर हो क्योंकि उन्हें डर है कि अगर अब वो ज़्यादा समय लेते हैं तो कहीं आप इस रिष्टे को हमेशा के लिए छोड़ कर आगे न बढ़ जाओ और आपके परसन आपके बिना नहीं रह सकते ये बात आप वो समझ चुके है आपके परसन को अब ये समझ में आ गया है गाई ये बात आपके परसन को समझ में आई है और इसी वज़े से आपके परसन आपको बहुत सदा याद कर रहे है आपकी तरफ किस तरह बढ़े ये वो सोच रहे है अपनी गलतियों पर उन्हें पच्टावा भी है और आपके परसन अब किसी भी तरह इस रिष्टे को सुधारना चाहते है ऐसी एनर्जी उनकी है पास्ट में इस रिष्टे को संभालने के लिए जो कोशिश आपने की थी अब वही कोशिश आपके परसन करना चाहते हैं और आपके साथ बहतर जिंदगी वो जीना चाहते हैं, खुशियों भरी जिंदगी वो आपके साथ जीना चाहते हैं, आपके साथ happy family आपके person देख रहे हैं तो गाइस आपको अपने person को positive रहकर manifest करना चाहिए, अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने के बारे में सोचना चाहिए, अपने passion को follow करना चाहिए और positive दो रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन आपको अपने person का wait नहीं करना है, उनको चेज नहीं करना है, उनके लि होना है, तो यहीं reading है गाइस, आज की वीडियो पसंद आए, तो like, share जरूर कीजिएगा, और मेरे चैनल को subscribe करना मत बूलिएगा, okay, bye, take care, love you.